रूबीना दिलाइक और जैस्मीन भसीन के बीच हो रही थी बातचीत वेल इसी बातचीत के दौरान रूबीना ने जैस्मीन को बताया कि उन्होंने एक गलत लड़के को डेट कर लिया था और जिसका नतीजा ये रहा कि उस लड़के के नाम पर सभी लांड्स सभी प्रॉपर्टीज ली और फिर जब वो रूबीना का एक्स बॉइफ्रेंड हो गया तो रूबीना की सारी लांड्स सारी प्रॉपर्टीज उसी लड़के के पास ही रही क्योंकि वो प्रॉपर्टीज उसके नाम पर थी जी हाँ रूबीना दिलाइक ने जैसमीन को कहा कि मैंने एक गलत लड़के को डेट कर लिया था जिसके नाम पर मैंने सारी प्रॉपर्टीज खरी दी और मेरी सारी इंवेस्टमेंट चली गई रूबीना ने कहा कि जब मैं अभिनव से मिली तब मेरे पास मेरी सेविंग्स में एक रूपया तक नहीं था वेल रूबीना दिलाएक चली ये देर आए दुरूस्त आए अब तो आपको आपके मिस्टर परफेक्ट मिल गए है ना पाइनल काट एंटिटेंमेंट डेस्क